बिग बॉस के घर में एजास खान सबसे strong contender में से एक माने जाते हैं, लेकिन बिग बॉस के घर से उन्हें exit लेना पड़ा, ताकि उनकी जो work commitments थी वो पूरी हो सके, तो एजास खान ने अपनी फिल्म की shoot के चलते, बिग बॉस के घर से वो बेगर हो गए थे, लेकिन कुछी द बिग बॉस के घर में एजास खान की proxy बन कर आई, टीवी की गोपी बहु यानि देवलीना भटाचार जी, और घर में आते ही देवलीना भटाचार जी का violent behavior जो की निकल के सामने आया, सबसे पहले आपको बदा दे कि टाइम सोब इंडेक से एक interview के दौरान, एजास खान से पूछा गया, कि आखिरकार उन्हें कैसा लग रहा है कि देवलीना भटाचार जी उनके as a proxy बन कर आई है, उन्हें वो रिप्रेजेंट कर रही है बिग बॉस के घर में, जिस पर एजास खान कहते हैं, Ever since I came out of the house, I have been shooting back to back and I have no idea what is happening inside the house, I have no clue what देवलीना is doing as my proxy, वो कहते हैं कि जब से वो घर से बाहर आए हैं और वो अपनी shooting को back to back कर रहे हैं, कोई break नहीं है, और उन्हें कोई भी idea नहीं है कि आखिरकार घर में हो क्या रहा है, और देवलीना भटाचार जी कर क्या रही है, उ जैसा कि देवलीना भटाचार जी जिनका एक aggressive behavior सामने आया था, emotional outburst हो गया था, उनका साथ ही साथ कहते हैं कि violent behavior के उनका सामने आया था निकल कर, और इस पर उन्होंने ये कहा था, और देवलीना भटाचार जी जो कि अपने aggressive behavior के चलते हैं, वो nominate भी हो गई हैं, और एजास खान भी एक तरह से nominate हो गए हैं, क्योंकि वो उनकी proxy बन कर आई हैं, और जब वो proxy बन कर आई हैं, तो वो जब उन्हें represent कर रही हैं, तो वो nominate हो चुकी हैं, तो मतलब एजास खान भी boss के घर में nominate हो चुके हैं, साथ ही साथ, अपनी re-entry पर आखरकार एजास खान ने क्या I am out of the house for a professional commitment which is almost done, now the discussion between me and makers is about to my re-entry, makers are glued into everything happening in my life as of now, they know when and where I am shooting and will decide on my re-entry, so उन्होंने बूल दे जो makers हैं, वो उनके बारे में सब को जानते हैं, कि वो कहां पर shoot कर रहे हैं, कि सीज का वो shoot कर रहे हैं, साथ ही साथ, उन्होंने ये भी कहा है कि जिस चीज के लिए वो घर से ब उनकी almost पूरी हो चुकी है, और अब उनकी discussion चल रही है makers के साथ, कि वो big boss के घर में किस दिन entry लेंगे, क्या करना चाहेंगे आप comment करके जरूर बताएं, साथ ही चैनल को subscribe करें, ऐसी ही updates के लिए